नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC से कुछ भर्तियों को लेकर के महत्वपूर्ण अपडेट है और इनके अलावा भी कुछ और भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर अपडेट्स है, जिसमें आईबी से acio की पोस्ट पर नौ सौ पंचानवे पोस्ट पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है। इसमें एज लिमिट की बाउंडेशन है 18 टू 27 ईयर्स है। सैलरी भी आप देखेंगे बहुत अच्छी खासी है, बेसिक पे 44,900 है। इसके अलावा डीए है, एसएसए है, एचआर है, तो सब जोड़ करके एक अच्छा वेतन मिलेगा इसमें। मेरे हिसाब से ये वैकेंसी बहुत अच्छी है। आप में से जो लोग भी एलिजिबल हों आप इस भर्ती के लिए ज़रूर तैयारी कर सकते हैं। 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के और टीयर टू में ये टीयर वन हो गया। टीयर टू में आप देखेंगे डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर होगा, 50 मार्क्स यानी लिखना होता है उसमें, ऐसे 30 मार्क्स का और English comprehension and precise writing 20 marks का ये रहेगा। तो बिल्कुल अगर आप एलिजिबल हो तो आप लग जाइए इसमें, अभी से आप कोशिश करेंगे तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। 18 टू 27 ईयर्स जनरल के लिए, बाकी जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी होंगे आपको नियमानुसार आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। ये UPSSSC से न्यूज़ है कि यूपीपीएससी में ओटीआर के थ्रू 15 लाख से अधिक अभ्यर्थी जुड़ चुके हैं। कुछ और भी यहाँ पर अपडेट है यूपीपीएससी से ही, निरीक्षक के 9 पदों पर परिणाम घोषित और डेंटल सर्जन के एक सौ चौहत्तर पदों के लिए इंटरव्यू 29 से। UPSSSC से JE 18 भर्ती के अभ्यर्थियों का इंतजार समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है और अभी भी आप देखेंगे तो इस साल भी आपका रिजल्ट आने की उम्मीद कम लग रही है। यानी कि जो कुछ भी इशूज हैं, आपकी भर्ती हो चाहे एएसओ की भर्ती हो, जो कुछ भी इशूज है उनको सॉल्व करने में कितना समय लग जा रहा है। जेई के लिए नई भर्ती का विज्ञापन भी शत प्रतिशत आपको देखने को मिलना है दिसंबर के महीने में। इस महीने नहीं, दिसंबर के महीने में आपको विज्ञापन नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। कुछ और भी नोटिफिकेशन आना है UPSSSC से, मेडिकल के फील्ड के भी नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है, जिसमें एक या दो नोटिफिकेशन हो सकता है। फिलहाल में JE 18 भर्ती के अभ्यर्थी संविधान दिवस पर फिर से इको गार्डन में जुटेंगे और पहले भी आप सभी की तरफ से JE 2016 भर्ती के अभ्यर्थियों की तरफ से अनवरत धरना प्रदर्शन किया गया है इको गार्डन में। आप सभी की बात शासन तक पहुंचे, आयोग तक पहुंचे, जल्दी आपका रिजल्ट आए, बस यही उम्मीद करते हैं। इसी के साथ देखिए वीडियो 2018 भर्ती के अभ्यर्थियों का इंतजार भी धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ना स्टार्ट हो चुका है। पहले लग रहा था कि नवंबर लास्ट तक आपका रिजल्ट दे देंगे, लेकिन फिलहाल में दिसंबर में भी आपका रिजल्ट आ जाए उसके लिए आपको आयोग जाकर के सचिव सर से मिलते रहना होगा, निवेदन करते रहना होगा अपने रिजल्ट को लेकर के। ssc gd के नए वैकेंसी का नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है और आगे भी एसएससी से नई भर्ती का विज्ञापन आना है। लेखपाल भर्ती में आप सभी देखेंगे कि लिस्टिंग के लिए आयोग की तरफ से लिस्टिंग एप्लीकेशन लगवाया गया है सुनवाई के लिए हाई कोर्ट डिवीजन बेंच में। मंडी परिषद और आईटीआई अनुदेशक 2022 शॉर्ट लिस्टिंग की नोटिस, ये नोटिस आपको जल्दी देखने को मिल जाएंगे और ज़्यादा चांस है कि विद इन वन वीक या फिर 8 से 10 दिन के अंदर अंदर ये दोनों ही नोटिस आपको देखने को मिल जाएंगे। फुल चांस है, पूरे चांस है। आप लोग लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं।
लेखपाल भर्ती में 800 से ज़्यादा जो अतिरिक्त अभ्यर्थी जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया है डीबी के लिए, उनकी डीबी की नोटिस भी आ चुकी है। आप लोग परेशान हो रहे थे कि डीबी हम लोग कब कैसे कराएंगे, कैसे पता चलेगा, तो फिलहाल में आपकी नोटिस आ चुकी है। और जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी का डी का रिजल्ट यानी डीबी के लिए जो रिजल्ट आएगा, क्योंकि अभी जो रिजल्ट आएगा वो डीबी के लिए, सॉरी यहाँ पर टाइपिंग के लिए लिखना चाहिए था कि टाइपिंग के लिए जो रिजल्ट आएगा आपका वो आप सभी को जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। और हमने बहुत पहले भी आप सभी को बताया था कि दिसंबर में दो रिजल्ट आपको कम से कम देखने को मिलेंगे। एक रिजल्ट है जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ और दूसरा रिजल्ट है मुख्य सेविका का। और अभी भी पूरे चांस है कि ये दोनों रिजल्ट आयोग की तरफ से दिसंबर के महीने में दे दिए जाएंगे, जिसमें पहले जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी का रिजल्ट देखने को मिलना है। मुख्य सेविका का रिवाइज्ड आंसर की आपको इसी मंथ नवंबर में ही देखने को मिल जाएगा और ज़्यादा संभावना है अब कभी भी रिवाइज्ड आंसर की आपको अब कभी भी देखने को मिल जाएगी। बाकी जैसे ही बिल्कुल कंफर्म पता चलेगा, एक से दो दिन या जब भी आना होगा आप सभी को बता देंगे, लेकिन अभी आप बिल्कुल उम्मीद रखें कि आपको इसी मंथ देखने को मिल जाना है संशोधित आंसर की। बाकी कट ऑफ को लेकर के बिल्कुल भी परेशान ना हो। जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी में भी हमने आप सभी को बताया था कि अगर आप 55 प्लस हो तो भी आप टाइपिंग की तैयारी करते रहें। इसी तरह से मुख्य सेविका में अगर आप 50 प्लस हो, जनरल के लिए बात कर रहा हूँ यहाँ पर, बाकी अदर कैटेगरी में थोड़ी सी कम कट ऑफ, तो 50 प्लस हो तो भी आपको बिल्कुल उम्मीद रखना है कि आप डीबी के लिए शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे। अब आगे डिपेंड करेगा डीबी के लिए कितने लोग स्किप करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन होता जा रहा है, तो वो लोग डीबी क्यों कराने आएंगे। कुछ लोगों के डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम होगी, कुछ लोग एलिजिबल नहीं होंगे, तो पहले से निराश मत होइए। जो जो भी लोग कटाव बताने वाले हैं उनको बताने दीजिए, आप लोग उन पर ध्यान मत दीजिए। सिर्फ और सिर्फ आप अपने आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के डॉक्यूमेंट्स की तैयारी रखें। आप किसी अन्य भर्ती के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, आप उसकी तैयारी करते रहें। किसी और भर्ती से तुलना करने की बिल्कुल भी कंपेयर बिल्कुल नहीं करना चाहिए, किसी को भी नहीं करना चाहिए। हर भर्ती में अलग अलग सिचुएशन होती है, अभ्यर्थी कितने हैं, कितनी सीट्स हैं, पेपर का लेवल कैसा था, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक अपडेट यहाँ पर आप सभी और देख लीजिए पीईटी 2023 को लेकर के। किसी भी भर्ती में भले डिले हो आयोग की तरफ से, लेकिन पीईटी में डिले नहीं होगा, ना एग्जाम करवाने में, ना रिजल्ट देने में, ना ही स्कोर कार्ड जारी करने में। और मैंने आप सभी को बहुत पहले भी बताया था कि दिसंबर में आप लास्ट तक मानकर चल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा संभावना है जनवरी के फर्स्ट वीक तक या अधिकतम सेकेंड वीक। सेकेंड वीक वैसे जाएगा नहीं, फर्स्ट वीक तक, या फिर हो सकता है कि दिसंबर की बिल्कुल लास्ट में आपको पीईटी 2023 का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और पीईटी 2023 result डिक्लेयर होते ही आप सभी अपना स्कोर कार्ड भी डाउनलोड कर पाएंगे। इसके बाद पीईटी 2023 से कई महत्वपूर्ण भर्तियों के विज्ञापन भी आपको लोकसभा चुनाव से पहले पहले देखने को मिलेंगे। कम से कम छः या सात विज्ञापन मिलने की उम्मीद है। बाकी देखिए आयोग के ऊपर है शासन की क्या मंशा होती है। बाकी आयोग के पास कई विज्ञापन के अधियाचन पड़े हुए हैं, कई भर्तियों के लिए अधियाचन आया हुआ है। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी हो समय समय पर उसकी अपडेट आप सभी को देते रहें। धन्यवाद।